कबीर जी गुरू नानक साथ तो पहला हूए। रविदास जी भी उना तो पहला होए। थोड़ा जया उनना जीवन का गुरू नानक साथ दे नाल नाल कुजरेया। उसे समे बच रहे। लेकन उनना घी बाणि नू गुरू नानक racing ने कत्र कीता। और एजड़ा उनने उद्म कीता, यह बहुत बड़ा उद्म सी, सिख चिंतन दा एजड़ा आदार सी, के समुचे विर्षे नू, समुचे साड़े सब्याचारक, साड़े साहत एक, साड़े बाणी दे विर्षे नू इक अत्र कीता जावे, और उसनू एक मांचो तेले आया ज सी, और उनने जिते ऐसी देख साकते हैं के पिछों आगे गुरु अर्चन देव जी ने छे पांच गुरुआं दी बाणी, पंद्रह पागितां दी बाणी, गुरुकार प्रेमियां दी बाणी, एक थाए कत्र करके, चार तो ज्यादा साड़े चार सदियां दा जड़ा साह बाणी है, वो एक थाए कत्र करके, बहुत बड़ा उद्म कीता, एस उद्म दे पिछे एक होर गाल बहुत बड़ी जुड़ी होई सी, के उनना ने एक प्लैटफार्म दे उत्ते उनना लोकानू लेंदा, जिनना ने अनगौले हो जाना सी, जिनना ने गुवाच जाना सी, पागती लेर ते गुर्मत लेर नू दा संजोग करके, जीवन वेच एक सुर्ता पैदा करना लें, आदार शुरू किता, ए आदार अग्ये तोर्या गुरु अरजन देव जी ने, जदों गुरु अरजन देव जी ने, ए जतन किता के, एक जड़ा सिक पंथ है, सिक चेंतन एक बाजमा रूप होवे, ते गुरु नानक ने जड़ा शुरू किता सी, ए जनतन दी पदर उते युद, ओस युद नू कोई आखरी शकल दिती जावे, ते ओ आखरी शकल उनने एक परबंदक रूप देवे, ते बहुत वड़े पदर उते, बहुत खूबसूत पदर उत देती, बेशांक गुरु अर्जन देव नू एस कारण करके शहादत कबूल करनी पई, क्योंके उस वेले दे मुगल एंपरर ले, मुगल बादशा ले, ए बहुत वड़ी चनौती सी हो देती, एकन सोवां पहुंच दियां सी, के एक नवां गरांत त्यार किता गया है, एक गरांत दी जोट दी गाल किती जा रही है, पांत दी जोगत दी गाल किती जा रही है, ता उदेले गुरु अर्जन देव बड़ी बड़ी चनौती बन गे, लेकन गुरु शाब ने, गुरु नानक देव जी ने जिड़ा ऐलान नामा किता हुए असी, जो उना ने चेंतन द तूंदे अ अरुत एप्रतिरोद लिजयु से ह्नु कहने है वार ओफ र्र्जेस्टेंस के तुस्यी वीकर से पाः स्याँ थी छोटी जमाठ माठी है ढड़ कोई फौज नहीं लेकिन तूँ होदे को विचार है तुसी कहने होके विचार हो मैं olho छाट नहीं सका था क्यूंके विचार हे मनुख दे पले लिए है ओस वेले दी बादशाहत जेडी सी ओ मनुख दे पले दी गाल कारन वाले हैं ते अपने दोश्मन समीदी सी आजवी असी देख सागदे हैं के एजडियां ओच श्रेणियां ने उना दे अंदर एक इस किसम दी दवयाश पावना मौजूद असल वेच गुरु सहाँबान ने दवाश पावनानू दूजदी पावनानू दूर करन ले ही सारा प्रचार कीता जे शिक चेंतन नूं पूरी तरह अजन किता जावे, पूरी तरह पड़या जावे ते पूरी तरह विचारया जावे ते ओधे आधार ते पैदा हुईयां कि यू समने रख़या जावे, ता निश्चत वर्थे, ए महसूस किता जा सकदा कि इस तो वर्ड़ा कल्यान कारी हो कोई चेंट नहीं हो सकदा, जड़ा बराबरी दा संकल्प है, अजादी दा संकल्प है, और मान, नाड, जीन, दा संकल्प है, अपने तर्मदी आप चोन कर द लिये हुआ हुआ है जो दो गुरूнес सिंग ने खाल सेदी सिरिना कि उसाखी घ Objective鑭 ज्याइन आतस्त चालर। चल रहे थिम्हाई है उसी म्हसूस कार साख्ओ रहा है याहा कार साख्द रहाद है गुरू मेसा patch einem सिंग जिनग दे करके इनकलाबी जुगत पैदा हुई जिना दे करके खालसे दी सिर्जना हुई ते जिना दे करके गुरु नानक साम वलों शुरू किता गया पांच प्रवान पांच प्रदान पांच पावे दर्गे मान पंजादी जो प्रदानगी है पंजादी जो प्रवानगी है उस द पुर्दार्या और गुरु गोविन सिंग तक जदो पहुंचे आते गुरु गोविन सिंग ने इनु एक नमी शकल देती ते पाई जयता जड़ा गुरु तेग बहादर जा सीच लाय के आया सी क्या के रंग रेठे गुरु के बेठे वो जीवन सिंग बनेया मगरू आके और स संगर सिंग वी जनु नीमी जादा समझा जादा सी पहलों गुरु गोविन सिंग ने जदो चम कार्दी कड़ी छड़ी ते अपना बाना、 आपनी कलगी संगफ संगर सिंग दे श्रीरतिय सजाया तांके ओहू गुरु गोविन सिंग वरगी शकल दखाके मुगला नों रोक स के जदों पांच पयारे हां दी से जना की ती जाट चीमबा ची हीर नाई ये सारे जड़े सी पंजे दे पंजे ए छोटी हैं जाता हां दे समझे जांदे सी लेकन गुरू दे लड़ा के ओ एक सुचे सिख बन गे और खालसा रूपतार न कर गे जड़ा गुरू साब ने पगत क्बीर जी नी जे स्वळे खालसे दी डैफीनेशन दे टीससी कौकबीर हम पगत परेम पागत ता जानी उन्हा नू प्रेम् दी दोर बे च बनैया तो इनकलाबी कादम किड्डा इनकलाबी कादम चुक्कया के आप उना कुरों छंडे दी पाहल लाई ते आना दी बराबर अधीन होई उना क्या के पांच प्यारे सप्रीम है मैं अधीन है सेख चेंतन दी औलंगणा सेख केंद्रा विचुवी ऐस विड़े हो रही आपने देख सागदिया कि में पांच प्यारेयां दे संकाल प्रणु तोड़या जा रहे है कि में गुरू ग्राशाब दी जो विचा जारता रहा है उसनों टैस्टनेस कीता जा रहा है जो संगते विच बैई के लंगर शकन दिया प्राम प्रामा शी उननों इतों तक के उथे गुरु दरबार विच बैठे जड़े बहुत सारे लोक ने ओ तोड रहे ने ओ अपने कमरें विच लंगर मंगाऊ देया पंगत मुना जाया है तो उनना क्या हुई आत्मर बादशाह नों कहो पहला लंगर शक करिया पंगत विच बैठके ताani इसास भी कि मैं बादशाधा ज़रूर है किसे ना किसे ट्रीकी है, किसे ना किसे कला नाड बन गया लेकिन इसंगर इन चोटे लोका मर गई है जिनन उँ छो झाल झाल